Change Preset Animation Effects अब हम आपको बताते हैं कि किसी animation effect को change किस थरा किया जाता है इसके लिए आप पहली वाली presentation open करें जिस पर आपने animation effect लगाया हुआ है Animation tab में Advanced Animation के menu में मौझूद animation pan को click करें PowerPoint में दाए जानिब animation pan जाहिर हो जाएगा इसमें play का button मौझूद है जिसे press करने से animation चलने लगती है और आप इसका preview देख सकते हैं यहां आप किसी object या text पर लगाए गए effects की list देख सकते हैं हर effect के साथ ये arrow है इसको click करें तो इसमें मजीद options नजर आएंगी जैसे start on click, start with previous, start after previous effect option, timings, hide, advanced timeline और remove effect इस remove effect को select करने से हम effect remove कर सकते हैं ये देखिए, remove के button पर click करने से ये effect खत्म हो गया है अब हम दोबारा इस तरीके से कोई दूसरे effect इस पर लगा सकते हैं जैसा कि हम पहले लगा चुके हैं इस तरह हम एक effect को change करके दूसरे effect लगा सकते हैं अब हम आपको बताते हैं कि slide में transitions effect किस तरह add करते हैं इसके लिए हम सबसे पहले कोई presentation open करते हैं जो हम पहले बना चुके हैं अब हमें transitions के tab में से transition to this slide का menu नज़रा रहा है यहाँ इस arrow को click करने से हमारे सामने दर्जनो slide transitions आ जाएंगी हम अपनी मर्जी और जरूरत के मताबिक कोई भी transition मुंतखिब करके लगा सकते हैं जिससे आपकी presentation में एक अच्छा तासुर मिलेगा मसलन हम checkboard across की transition को select करते हैं इस tab में हर transition effect की अपनी-अपनी options और settings हैं जो हमें यहाँ effect options में मिलेंगी जिनकी मदद से आप इन transition effects को customized कर सकते हैं इसी tab में timing का menu भी है जिसमें आपको sound, duration, advanced slide और apply to all की options नज़रा रही है यानि duration के मदद से हम transition की speed set कर सकते हैं और sound की मदद से इस transition में कोई sound भी लगा सकते हैं sound में भी इसी तरह की मुख्तलिफ options मौझूद है आप जो चाहे option सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ advanced slide के नाम से एक option मौझूद है जिसमें दो options मौझूद है on mouse click और after और इन दोनों के शुरू में एक check box है जिसका मतलब है कि आपने जो transition effect लगाया है वो mouse click करने से apply हो या automatically हो Automatically after पर click करने से इसके सामने मौझूद box में हम time set कर सकते हैं यानि वो transition कितनी देर बात चले जबकि अगर हम mouse click वाले box पर click करते हैं तो यह transition उस वक चलेगी जब हम mouse पर click करेंगे apply to all slides का मतलब यह है कि अगर आप यह transition इस presentation में मौझूद तमाम slides पर apply करना चाहते हैं तो आप इस option पर click करेंगे इसके इलावा इस tab में preview की option है जिस पर click करने से आपकी presentation slide pen में ही play हो जाएगी इस lesson को करने के बाद आप जान जाएंगे के presentation को deliver करने के लिए slide show किस तरह किया जाता है और slides को height किस तरह किया जाता है इसके लिए आप कोई भी presentation open करने जो आप पहले से तयार कर चुके हैं अब हम slide show के tab में start slide show के menu में जाते हैं यहां आपको from beginning, from current slide, broadcast show और custom slide show की options नज़र आ रही है slide show tab से from beginning की command पर click करते हैं या keyboard से F5 key press करते हैं यह देखिए हमारी बनाई हुई presentation का slide show शुरू हो गया है और इस वक्त screen पर आपको इस presentation की पहली slide नज़र आ रही है अब हम mouse को click या keyboard के space bar को एक मरतबा प्रेस करते हैं ऐसा करने से इस presentation की दूसरी slide हमारे सामने आ जाती है और इसी तरह हम जितनी बार click करेंगे next slide सामने आती जाएगी और जब तमाम slides खतम हो जाएगी तो हमारे सामने एक black screen आ जाएगी जिसका मतलब है कि इस presentation का slide show खत्म हो गया है और जब हम click करेंगे तो वापिस PowerPoint की window पर आ जाएगे इस तरह हम presentation का slide show कर सकते हैं अब हम आपको बताते हैं कि on screen navigation tools को किस तरह use किया जाता है लेकिन इस से पहले हम आपको बताते हैं कि ये क्या होते हैं जब हम slide show स्टार्ट करते हैं तो हमें screen पर left side पर नीचे की तरफ corner पर ये जो tool मौजूद है इसको screen navigation tool कहते हैं जिस पर click करने से हमारे सामने एक menu open हो जाता है जिसमें मुख्तलिफ options आ रही हैं मसलन अगर हम इसमें से go to slide की command पर cursor लेकर जाते हैं तो हमारे सामने एक menu open हो जाता है और इसमें हमें उन तमाम slides के नाम नजर आ रहे हैं जो हमने इस presentation में बनाई हुई हैं इसमें से हम किसी एक slide को select करें तो हम इस slide पर पहुँच जाएंगे जिसको हमने select किया था इसके इलावा इस menu में हमें arrow option के नाम से भी एक command नजर आ रही है जब हम cursor इस पर लेकर जाते हैं तो हमारे सामने एक menu open हो जाता है जिसमें मुख्तलिफ options भी मौजूद है जिसकी मदद से हम अपनी presentation में मौजूद किसी एहम topic को बताने के लिए उस पर pen की मदद से circle लगा सकते हैं जैसा के हम आपको लगा कर दिखा रहे हैं इस तरह हम मुख्तलिफ screen navigation tools को यूज़ कर सकते हैं hide the slides अब हम आपको बताते हैं कि slides को hide किस तरह किया जाता है यानि slide को छुपाया किस तरह जाता है इसके लिए हम सबसे पहले तीन मुख्तलिफ slides insert करते हैं सबसे पहली slide में हम पाकिस्तान लिखते हैं दूसरी slide में हम virtual university लिखते हैं और तीसरी slide में हम लहौर लिखते हैं अब हम इन तीनों में से जिस slide को भी hide करना चाहते हैं उसको select करते हैं जिसके लिए हमें slide pen में तीनो slides नजर आ रही हैं मसलन, हम इसमें से दूसरी slide को select करते हैं. Slide को select करने के बाद हम Slide Show के tab से Hide Slide की command पर click करते हैं. इस तरह करने से दूसरी slide hide हो जाएगी. गौर करें, Slide Span में जहां slide number आ रहे हैं, वहां दूसरी slide के number यानी 2 के उपर एक line सी आ गई है, जिसका मतलब ये है कि ये slide hide हो गई है लेकिन आप सोच रहे होंगे कि दूसरी slide तो हमें अभी भी नजर आ रही है यानि ये slide hide नहीं हुई है दरसल ये slide hide हो गई है लेकिन ये यहां पर आपको नजर आती रहेगी लेकिन जब आप slide show शुरू करेंगे तो वहां पर ये slide नहीं चलेगी आईए हम slide show करके देखते हैं जिसके लिए हम slide show के tab में या keyboard से F5 key press करते हैं ये देखिए slide show शुरू हो गया है और इस वक्त आपके सामने screen पर पहली slide मौजूद है जिस पर हमने पाकिस्तान लिखा हुआ है अब हम अगली slide पर जाने के लिए mouse से क्लिक करते हैं गोर करें कि क्लिक करने के बाद हमारे सामने screen पर तीसरी slide आ रही है जिस पर हमने लहौर लिखा हुआ है और फिर दुबारा क्लिक करने से slide show खत्म हो जाता है आपने गोर किया कि इस slide show में हमारी दूसरी slide नहीं चली क्योंकि दूसरी slide हमने hide की हुई है इस तरह हम जिस slide को hide करना चाहें कर सकते हैं Smart Art Illustrations Smart Art Illustrations आपको presentation में बसरी मालूमात या visual information अपने audience तक पहुँचाने में मदद करती है ये दरअसल आपके data को graphically खुबसूरती से पेश करती है इस lesson में आप सीखेंगे कि Smart Art Graphics किस तरह presentation में insert करते हैं Color और effects को किस तरह modify करते हैं और किस तरह आप अपनी presentation में Graphics की तंजीम या organization of graphics को तबदील कर सकते हैं Smart Art Graphics PowerPoint में ऐसे बहुत से Smart Art Graphics हैं जिनकी मदद से आप एक नहायत मतासर कुन और informative presentation त्यार और deliver कर सकते हैं To insert Smart Graphics Insert tab में जाएं Illustrations ग्रूप में से Smart Art की command select करें एक dialogue box आपके सामने खुल जाएगा इस dialogue box के बाएं जानिब और review Smart Art के दर्मियान इस Smart Graphics की किस्म या category को select करें अपना मतलूबा Smart Art Graphics मुन्तखिब करें और OK को प्रेस करें To add text to a Smart Art Graphics Graphics को select करें आप देखेंगे कि इसके गिर्द एक box बन गया है और इस box के left side पर दो arrows भी हैं इस arrow पर click करें एक task pan खुल जाएगा अब इस task pan के हर bullet में text enter करें आप देखेंगे कि जो text आप type करते जाएंगे वो graphic में add होता चला जाएगा और automatically उसके अंदर adjust भी होता जाएगा और graphic भी resize हो रहा है नई shape add करने के लिए enter प्रेस करें एक नया bullet बन जाएगा और text इसमें लिखना शुरू हो जाएगा आप किसी भी shape पर click करके उसमें text add कर सकते हैं अगर चंद shapes में type करना हो तो ये तरीका बेहतर है लेकिन अगर shapes काफी ज्यादा है और graphics illustration structure काफी complex है तो task pan में text input वाला तरीका ही ज्यादा मौसर और तेज है to convert existing text to smart art जिस paragraph या text को आपने smart art में convert करना हो उसको select करें अब right click करके convert to smart art पर click करें अपनी मर्जी का smart art graphic मुन्तखिब करें या नीचे दी गई more smart art graphics वाली option को क्लिक करके मजीद option में जाएं आप एक smart art graphic को दुबारा text में भी तबदील कर सकते हैं किसी smart art graphic को select करके smart art tool design tab पर click करें अब convert पर click करें और फिर convert to text को select करें चेंज दी ओर्गनाइज़ेशन अफ स्मार्ट आर्ट ग्राफिक तो एड़ शेप तो ए ग्राफिक ग्राफिक को select करें रिबन पर design and format tab आ जाएगा डिजाइन टैब को select करें जहां आपने नई शेप दिखानी हो उस जगह का इंतखाब करें और नजदीक तरीन किसी भी शेप को select करें ग्राफिक्स ग्रूप में एड़ शेप कमांड के drop down arrow पर click करें एक नया menu खुल जाएगा अब इस नए menu में add shape before या add shape after को select करें एक नई shape के लिए जो इसी level पर बनेगी जिस level पर आपने shape मुंतखिब की थी और अगर आप चाहते हैं के नई shape इसके उपर या नीचे बने तो add shape above या add shape below पर click करें ग्राफिक को select करें ribbon पर design tab and format tab खुल जाएगा डिजाइन टैब को मुंतखिब करें जिस shape को move करना हो उसको select करें create graphic group में promote या demote की command पर click करें इससे मुंतखिब करदा shape उपर या नीचे level पर move कर जाएगी आप यही काम task pen में रहते हुए भी कर सकते हैं अपने insertion point को इस मुंतखिब करदा जगा पर set करके keyboard की tab की press करें shape demote हो जाएगी और इसी तरह backspace या shift plus tab प्रेस करें तो shape promote हो जाएगी to rearrange shapes on the same level graphic shape को select करें ribbon पर design tab and format tab खुल जाएगा design tab को select करें जिस shape को आपने move करना हो उसको select करें create graphic group में move up या move down को क्लिक करें वो मुंतखिब करदा shape एक space उपर या नीचे हो जाएगी modifying the smart art graphics appearance to change the smart art layout graphic को select करें ribbon पर design tab और format tab खुल जाएगा design tab को क्लिक करें layout group में इस drop down arrow को क्लिक करके देखें आपको तमाम layout की list नजर आ जाएगी किसी भी layout का live preview लेने के लिए उस पर mouse लेकर जाएं और अब अपनी मर्जी का layout सिलेक्ट करें अगर निया मुंतखिब करदा layout आपके पहले layout से बहुत स्यादा मुक्तलिफ है तो हो सकता है कि आपका कुछ text नजर ही ना आए इसलिए कोई भी नया layout मुंतखिब करने से पहले ये जरूर देख लें कि कहीं कोई एहम मालूमात या important data मिस ना हो जाए जिससे आपकी presentation पर बुरा impression पढ़े या आपकी presentation ना मुकमल रह जाए To change the smart art style graphic को select करें, ribbon पर design tab और format tab नजर आने लगेगा Design tab को मुन्तखिब करें अब smart art style group में इस drop down arrow को क्लिक करके मजीद styles देखें हर style का live preview देखें और अपनी मर्जी का style मुन्तखिब करें To change the color scheme PowerPoint में आपको smart art style के color combinations या color schemes की बहुत ज्यादा variety मिलेगी हर color scheme अपने मुन्तखिब करदा theme colors को इस्तेमाल करती है इसलिए ये color scheme आपके मुन्तखिब शुदा theme के रंग से मिलती जुलती होगी Graphic को select करें, ribbon पर design tab और format tab नजर आएगा Design tab को select करें Change colors कमांड को क्लिक करें एक drop down menu सामने खुल जाएगा जिसमें मुख्तलिफ color schemes नजर आ रही हैं अपनी पसंद और जरूरत के मुताबक color scheme का इंतखाब करें अगर आप smart art graphic में से किसी एक shape की appearance को बदलना चाहते हैं तो इस shape को select करें और format tab पर क्लिक करें अब आप इस एक graphic की shape style, color, effects और दूसरी settings को modify कर सकते हैं document exchange save an existing document under another file format, rich text format, presentation template, image file format, software type और version number अगर आप पहले से मौजूद presentation को किसी और file format, मसलन, rich text format, rtf, presentation template, image file format या किसी version number वगईरा में save करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम अपनी presentation को open करते हैं open करने के बाद file के tab से save as की command पर click करते हैं जैसी ही हम इस पर click करते हैं तो ये देखिए हमारे सामने save as के नाम से एक dialogue box open हो गया है आपको dialogue box में नीचे की जानिब दो box, file name और save as type के नाम से नजर आ रही हैं जिनके आखिर में दाएं जानिब एक छोटा सा arrow का निशान भी नजर आ रहा है File name के box में कोई भी नाम रख सकते हैं जिस नाम से आप presentation को save करना चाहते हैं Save as type के box के किनारे पर मौजूद arrow पर click करें जैसे ही हम इस पर click करते हैं हमारे सामने एक list open हो जाती है जिसमें आपको मुख्तलिफ file formats नजर आ रहे हैं अब हम इन में से वो file format choose करते हैं जिसमें हम अपनी presentation को save करना चाहते हैं जैसे rich text format, image file format, web page वगेरा आपकी presentation इस file format में change हो जाएगी जिसमें आप चाहते हैं Hyperlinks and action buttons जब आप internet पर online होते हैं तो आप किसी भी website पर navigation करने के लिए hyperlinks को इस्तेमाल कर रहे होते हैं यानी, hyperlinks के जरीए आप किसी भी website या webpage पर navigation करते हैं मिसाल के तौर पर www.vu.edu.pk www.google.com www.yahoo.com वगेरा ये सब hyperlinks ही हैं एक email address भी hyperlink होता है आप भी अगर अपनी presentation में web address या hyperlinks लगाना चाहते हैं तो PowerPoint में ये मुम्किन है इस lesson में आप जान पाएंगे के hyperlinks किस तरह insert करते हैं और action buttons किस तरह लगाते हैं About hyperlinks अब हम कुछ बात hyperlinks के बारे में करते हैं बुनियादी तोर पर hyperlink के दो हिस्से होते हैं पहले हिस्से में web page का address या email address या कोई और location या कोई slide होती है दूसरे हिस्से में उस hyperlink का display text जो एक तस्वीर, button या shape की सूरत में होता है मिसाल के तौर पर http colon front slash front slash lms.view.edu.pk में view lms इसका display text हो सकता है लेकिन बाज उकात hyperlink का display text वही hyperlink भी हो सकता है To insert hyperlink तस्वीर या text को select करें जिसे आप hyperlink बनाना चाहते है अब right click करें और इस menu में hyperlink को click करें Insert hyperlink का dialogue box खूल जाएगा Ribbon में insert tab से भी आप hyperlink की option को click कर सकते है यहाँ text to display में आप अपनी मर्जी का display text लिख सकते है आप इस text को जिस वक्त चाहें तबदील भी कर सकते है अब address के field में hyperlink का address टाइप करें ओके click करें अब यह selected text एक web address का hyperlink बन गया है To insert a hyperlink to an email address टेक्स्ट या image पर click करें और hyperlink का menu खोलें Hyperlink का dialogue box खुलने पर email address पर click करें यहाँ email address लिखें और OK का button प्रेस करें यहाँ यह बात काबले जिक्र है कि powerpoint आपके लिखें गए email addresses वेब addresses को खुद बखुद hyperlink तसवर करते हुए इसको इसी hyperlink के format में लिखता है यानि जब आप कोई web address या email लिखकर enter key या space bar प्रेस करते है तो automatically powerpoint इस लिखें गए text को hyperlink तसवर करते हैं To insert a hyperlink to another slide Selected text या image पर right click करें Insert hyperlink dialogue box खुल जाएगा इसी dialogue box में by जानिब place in this document पर click करें यहाँ आपकी presentation की तमाम slides की एक list आजाएगी अब इस list में से इस slide को select करें जिसको hyperlink करार देना है ओके को click करें अब आप अपनी presentation में navigate कर सकते है To insert hyperlink to another file Selected text या image पर right click करें Insert hyperlink dialogue box खुल जाएगा इसी dialogue box में by जानिब existing file या web page पर click करें इस drop down arrow को click करें और अपनी मतलूबा file को तलाश करके browse करके select करें OK को click करें यह आपने file का hyperlink बना लिया है To remove hyperlink Hyperlink पर right click करें और remove hyperlink पर click कर दें Hyperlink remove हो जाएगा लेकिन text या image डिलीट नहीं होगा Inserting action buttons Web pages, files, email address और slides को आपस में link करने का एक बहुत मुशर तरीक का action buttons है यह PowerPoint में built-in button shapes हैं जो आपकी presentation slides को आपस में और दूसरी files के साथ link करने के लिए काम आते हैं इसके अलावा action buttons के जेरिये sound को play कर सकते हैं कोई video play कर सकते हैं जब कोई button पर click करेगा तो यह action perform करेगा Action buttons भी hyperlink की तरह काम कर सकता है आप action button को एक slide पर भी show कर सकते हैं और एक ही button को एक से ज्यादा slides पर भी लगा सकते हैं To insert an action button on one slide Insert tab पर click करें Illustrations group में से shapes को click करें एक drop down menu खुल जाएगा और इस menu के आखिर में action buttons होंगे अपना मतलूबा button मुन्तखिब करें Slide में मतलूबा जगा पर click करके इस button को insert करें Action settings डायलॉग बॉक्स जाहिर हो जाएगा Mouse click या Mouse over tab को select करें यहां mouse click को select करने से मुराद है कि ये बटन सिर्फ mouse click पर काम करेगा और mouse over का मतलब mouse उपर ले जाने पर function perform करेगा Action on click के section पर hyperlink to को select करें और फिर drop down arrow पर click करें और इस menu में से अपनी जरूरत के मुताबिक option select करें Place sound box को check करें अगर आप इस button के action पर कोई sound देना चाहते हैं यहां drop down में दी गई sound को select करें या अपने computer में से sound file search करके select करें OK पर click करें To insert action button on all slides, view tab पर click करें Master views group में slide master पर click करें और जैसा के आप पढ़ चुके हैं के master slide किस तरह बनाते हैं इसी तरीके से master slide बनाएं और मुंतखिब करदा button को master slide में लगा दें अब यह button आपकी तमाम slides में लग जाएगा और same function perform करेगा मसलन, previous slide, next slide वगेरा To change the appearance of an action button, action button को select करें Drawing tools format tab पर click करें अब इस button का style और रंग तबदील करने के लिए Shape style group की commands जो मुख्तलिफ tools की शकल में हैं, को select करें Action button की shape तबदील करने के लिए Insert shape group में मौजूद, Edit shape की option में जाएं और इस action button के लिए एक नई shape इस drop down list में से मुंतखिब करें आपके action button की shape और style बदल गया है, लेकिन function तबदील नहीं हुआ Working with tables PowerPoint 2010 में मालुमात को slides पर display करने के लिए हम tables का इस्तमाल भी कर सकते हैं असल में एक table एक ऐसा object होता है जिसमें rows और columns को एक grid की शकल में arrange किया होता है Tables को आप अपना data दिखाने के लिए customize भी कर सकते हैं Objectives इस lesson में आप सीखेंगे के Tables को किस तरह insert करते हैं Table styles को किस तरह apply करते हैं और मुख्तलिफ commands के जरिए table को format कैसे करना है To insert a blank table Insert tab में table command पर click करें अब अपने mouse को in columns और rows पर hover करें और अपने table के लिए rows और columns को select करें अपने mouse को click करें आप देखेंगे कि आपने जितने columns और rows पर mouse hover किया था उतने ही rows and columns के हिसाब से table बन गया है अब आप insertion point को इस table में कहीं भी click करके text लिख सकते हैं आप place holder में भी table insert कर सकते हैं Place holder में insert table पर click करें और अपनी जरूरत के मताबिक rows और columns को add करें To move a table Table के किनारे या edge पर mouse pointer को ले जाएं इसकी शकल तबदील हो जाएगी Click करें और drag करके मतूबा जगा पर ले जाएं और वहाँ जाकर mouse को छोडें आपका table वही place हो जाएगा Modifying tables To resize the table Mouse pointer को table के किनारों पर ले जाकर इसके sizing handles को drag Mouse को drag करते हुए table का size कम या ज्यादा करें Mouse को छोडें आपका table resize हो गया है To add column और rows जहां पर आप row या column का इजाफा करना चाहते हैं इसके बिलकुल साथ वाले cell में insertion point को ले जाएं Table Tools Layout Tab Table Tools Layout Tab को select करें और इसमें rows and columns group पर जाएं अगर आप नई row का इजाफा करना चाहते हैं तो insert above या insert below को select करें इसी तरह अगर आप नई column का इजाफा करना चाहते हैं तो insert left या insert right पर click करें एक नई row या नया column जाहिर हो जाएगा To delete a row or column जिस row या column को delete करना हो इसमें insertion point को रख कर select करें Table Tools Layout Tab को select करें Rows and columns group में delete को click करें एक drop-down menu खुल जाएगा Delete rows या delete columns को click करें Modifying the table style to apply a table style Table में कहीं भी click करें Table Tools Tab आपको ribbon में नज़र आएगा अब table styles को तलाश करें More drop-down arrow को click करें और मजीद table styles आपको नज़र आएगे अपने desired style को select करें To change table style options यहां आपके पास 6 options है Header row, Total row, Banded row, First column, Last column और Banded column Table पर कहीं भी click करें Table Tools Tab खुल जाएगा Table style group में mouse को hover करें और यहां मजूद options पर लिखी explanations को पढ़ें और check boxes को check या uncheck करें जो table style आप इस्तमाल कर रहे हैं यह उस पर मुनहसिर है के table styles की options मुख्तलिफ हो सकती है To add borders to a table जिन cells पर border लगाना मक्सूद हो उनको select करें Table Tools Design Tab में अपनी मर्जी के Line Style, Line Weight और Pen Color को select करें Borders Drop Down Arrow को click करें Drop Down Menu में से अपनी पसंद की border type को select करें Selected Cells के गिर्द border बन जाएगा Modifying a Table Using the Layout Tab जब आप PowerPoint 2010 में table को select करते हैं Ribbon पर Table Tools में Design Tab और Layout Tab नजर आने लगते हैं अब आप table में हर तरह से modification कर सकते हैं यानि आप उन में rows और columns का इजाफा कर सकते हैं Cells को merge और split कर सकते हैं Cell Size को कम या ज्यादा कर सकते हैं Rows और columns को तक्सीम या distribute कर सकते हैं Cell Text को Align कर सकते हैं Cell Text की direction को पदल सकते हैं Advanced Options in PowerPoint 2010 PowerPoint के जरीए presentation देते वे आपको चन्द एहम नुकात को जहन में रखना चाहिए Number 1 आपकी presentation कितनी देर जारी रहेगी Number 2 आप इतनी देर क्या कहेंगे Number 3 कि अगर आप उस जगा नहीं है जहां आपकी audience है तो वो आपकी presentation को किस तरह देखेंगे खुश किसमती से PowerPoint आपको कई ऐसे features फराहम करता है जिनकी बदौलत आप एक tension free और smooth presentation अपने audience को deliver कर सकते हैं Objectives इस lesson में आप सीखेंगे के आप presentation की rehearsal या मश्क करना आप presentation की मुदबादिल options के बारे में सीखेंगे जैसे अपनी presentation की video बनाना नीज इस recorded presentation को अपने remote audience या ऐसी audience जो आप से दूर हों उन तक broadcast करना Finally, अपनी presentation के handouts बनाना और उसको कस्टमाइज करना और slides को rearrange करना Rehearse and record slideshows अपनी presentation की rehearsal करना बहुत जरूरी है इसके लिए PowerPoint में rehearse timings के feature को इस्तमाल करके आप अपनी presentation को बहुँ भी rehearse कर सकते हैं अगर आप slideshows को present करने से कासिर हों तो PowerPoint में record slideshows की option के जिरिए अपनी presentation को record करके narration का इजाफा कर सकते हैं To rehearse timings Slideshow tab को select करें और setup group को locate करें Rehearse timings command पर click करें आपकी presentation का full screen view नजर आना शुरू हो जाएगा लीजिए अब अपने slideshow को पेश करने की मश्क start करें जब आप next slide पर जाने का सोचें तो recording toolbar जो के दाएं तरफ उपर कोने में नजर आ रहा है से next का button क्लिक करें अगर आप चाहें तो आप keyboard से right arrow key प्रेस करके भी अगली slide पर जा सकते हैं जब आप slide show के आखिर में पहुँच जाएं तो keyboard से escape key को प्रेस करें और इससे आपका slide show खत्म हो जाएगा और एट dialogue box खुल जाएगा जिसमें presentation का total time लिखा होगा इस time को note कर ले और दो या तीन मरतबा presentation की मश्क करें और इस time का मवाजना करें आप इस दोरान वकफा लेने के लिए pause और resume भी कर सकते हैं और timings को re-record करने के लिए repeat का बटन प्रेस करें अगर आप presentation की timing से मुतमईन हैं तो yes का बटन क्लिक करें record a slide show slide show tab को क्लिक करें और setup group को locate करें record slide show के drop down arrow को क्लिक करें start recording from beginning या start recording from current slide इन दोनों options में से किसी एक पर क्लिक करें एक dialogue box आपके सामने फुल जाएगा यहां ये बात याद रहे कि आप presentation के लिए narration या आवाज तभी record कर सकते हैं जब आपके computer के साथ microphone लगा हो start recording पर क्लिक करें आपकी presentation अब फुल स्क्रीन व्यू में चलने लगेगी अपनी presentation को perform करना शुरू करें जब आप अपने slide show के आखिर में पहुँचें तो keyboard से escape की press करें आपकी presentation की timings आपके recorded slide show में शामिल हो जाती हैं और जिन slides के साथ narration होती है उनके साथ एक speaker icon का छोटा सा mark ये नीचे दाइकोने में add हो जाता है To remove narration and timings from slide show Slide show tab पर click करें और setup group को locate करें Record slide show के drop down arrow को click करें Mouse से clear की command पर click करें और आपके सामने drop down जाहर होगा जिसमें से अपने मर्जी की command पर click करें To present your slide show as video File tab में जाएं ये आपको backstage view में ले जाएगा Save and send पर click करें File type में creative video पर click करें अब आपके सामने creative video का menu खुल गया है Computer and HD displays वाला drop down arrow क्लिक करें ताके आप video quality और size को मुंतखिब कर सकें Recorded timings and narrations के सामने वाला drop down arrow क्लिक करें Don't use recorded timings and narrations का इंतखाब करें अगर आप timings record नहीं करना चाहते हैं Create video command पर click करें अपने computer में इस video को save करने के लिए location का इंतखाब करें जहां आपने इस presentation video को save रखना है Save क्लिक करें एक status bar आपके सामने आ जाएगी जिसमें आपको video creation की progress नजरा रही होगी Broadcasting your slide show to remote audience PowerPoint 2010 में आपसे दूर बैठे audience तक presentation पहुँचाना बहुत आसान है सिर्फ इस मक्सिद के लिए आप और आपके audience के पास internet की सहूलत होना सरूरी है To broadcast a slide show Slide show tab को select करें और start slide show group को locate करें Broadcast slide show command को क्लिक करें आपके सामने slide show का dialogue box खुल जाएगा Start broadcast पर क्लिक करें एक status bar चलना शुरू हो जाएगी आपके सामने एक link खुलेगा इस link को copy करें और इसको अपने viewers तक पहुचाने के लिए send in email की option पर क्लिक कर दें Start slide show पर क्लिक करें अब अपनी presentation स्टार्ट करें जब आप presentation खत्म कर चुकें तो ऊपर पीले रंग के बार में लिखे end broadcast पर क्लिक कर दें तो create handouts of the presentation फाइल टैब पर जाएं ये आपको backstage view में ले जाएगा Print पर क्लिक करें Full page slide के drop down arrow पर क्लिक करें और इसमें handouts group को locate करें अपने handouts के लिए page layout की option को select करें आप देखेंगे के इसमें आपको 9 slides P सफ़ा तक option नजर आ रही है इसमें से 3 slides P सफ़ा वाली option चुके एक line में slides का बहतरीन view देती है इसलिए इसको select करें Print command पर क्लिक करें अगर आप अपने handouts में header और footer को दिखाना चाहते हैं तो ribbon में मौजूद view tab पर क्लिक करें और इसमें handout master की option को क्लिक करें और फिर दिये गए boxes में header और footer लिखें अब exit master view को क्लिक करके वापस normal view में आ जाएं झाल झाल पर क्लिक करें झाल झाल